देश को विकास की नई उंचाई पर ले जाने वाले इस महत्वपों बजेट के लिए मैं सभी देश वास्यों को बधाई देता हूँ वित्त मंत्री, निर्मला सितारमन जीवर, उनकी पुरी टीम बहुत बधाई की पात्रा है साथियों, ये बजेट समाज के हर वर्ग को शक्ती देने वाला बजेट है ये देश के गाउं, गरीब, किसान को समरुद्धी की राह पर ले जाने वाला बजेट है पिछले दस वर्षों में, पचीश करोग लोग गरीबी से बाहर निकले है इजो नियों बिडर क्लास बना है, ये बजेट उनके ससक्ति करण की निरंतरता का बजेट है इन नवजवानों को अंगिनत नए आउसर देने वाला बजेट है इस बजेट से सिच्छा और स्कील को नई स्केल मिलेगी ये मिडल क्लास को नई ताकत देने वाला बजेट है ये जनजातिय समाच, दलीत, पिछड़ों को ससक्त करने की मजबूत योजनाओं के साथ आया है इस बजेट से महिलाओं की आर्थि भागेदारी सुनिस्षित करने में मदन मिलेगी इस बजेट से छोटे व्यापारियों, मसमिस को और की लगूत जोगों को उसकी प्रगति का नया रास्ता मिलेगा बजेट में मैनिफ्रेक्टरिंग पर भी बल है, इन्फरस्टर्चर पर भी बल है इससे आर्थिक विकास को नई गति मिलेगी और गति को भी निरंतर्ता मिलेगी साथियों, रोजगार और स्वरोजगार के अभूत पुर्व आउसर बढ़, ये हमारी सरकार की पहचान रही है आज का बजेट इसे और सुद्रुड करता है, देश और दुनिया ने पिरलाई स्कीम की सफलता देखी है अब इस बजेट में सरकार ने Employment Link Incentive स्कीम की गोशना की है इससे देश में करोडों करोडों नए रोजगार बनेंगे इस योजना के तहट जीवन में पहली नोकरी पाने वाले युवा की पहली तनक्वा हमारी सरकार देगी Skill Development और उच्च सिख्चा के लिए मदद हो या फिर एक करोड नवजवानों को इंटरंशिप की योजना इससे गाओं के गरीब के मेरे नवजवान साथी मेरे बेटे बेटी देश की टॉप कम्पनियों में काम करेंगे उनके सामने संभावनाओं के नए द्वार खुलेंगे हमें हर शहर हर गाओं हर गर एंटर्प्रिनर्स बनाना है इसी उद्देश से बिना गरंटी के मुद्रा लोन की लिमिट को दस लाग से बढ़ा कर बिस लाग रुपी किया गया है इससे छोटे कारवारियों विशेश रुप से महलाओं दलीत पिछडे आदिवासी परिवारों में स्वरोजगार को बल मिलेगा साथियों हम सब लोग मिलकर भारत को ग्लोबल मैनुफेक्टरिंग हब बनाएंगे देश का MSME सेक्टर मद्दम बर्ग से जुड़ा हुआ है एक प्रकार से MSME सेक्टर की उनर्शिप मद्दम बर्गे है और इसी सेक्टर से गरीबों को जादा से ज़्यादा रोजगार मिलता है छोटे उद्योगों की बड़ी ताकत उस दिशा में हमारा एहम कदम है इस बजेक में MSME के लिए ईज औप क्रेडिट बढ़ाने वाली नई योजना का एलान किया गया है manufacturing और exports ecosystem को हर जीले तक ले जाने के लिए budget में एहम गोशना की गई है e-commerce, export hubs और food quality testing के लिए 100 units ऐसे कदमों से one district, one product भ्यान को गती मिलेगी साथियों ये budget हमारे start-ups के लिए innovation ecosystem के लिए देर सारे नए अवसर लेकर आया है space economy को बढ़ावा देने के लिए एक हजार करोड रुपय का फंड हो angel tax हटाने का फैसला हो ऐसे कई सारे कदम इस budget में उठाए गए है साथियों record high capex economical एक driving force बनेगा बारान नए industrial notes देश में नए satellite towns का विकास और 14 बड़े शहरों के लिए transit plans इससे देश में नए economic हब विक्सित होंगे और बहुत बड़ी संख्या में नयो रोजगार बनेगे साथियों आज defense exports records तर पड़ है इस budget में defense sector को आत्म निर्भर मनाने के लिए अनेट प्रावधान किये गए है आज पूरी दुनिया में भारत के प्रती आकर्षन बड़ा है और भारत में तूरिजम के खेत्र में नई संभावनाए बनी है तूरिजम खेत्र गरीब और मद्यमबर के लिए कई अवसर लेके आता है इस बजेट में तूरिजम खेत्र भेर भी विशेश बल दिया गया है साथियों एंडिये सरकार ने पिछले दस साल में ये सुनिशित किया है कि गरीब और मद्यमबर को लगातार टैक्स से राहत मिलती रहे इस बजेट में भी इंकम टैक्स में कटोती और स्टेंडर्ड डिड़क्शन में भुद्धिक का फैसला लिया गया है टीडियेस के नियमों को भी सरल किया गया है इन कदमों से हार टैक्स प्यर को अतिरिक्त बचत होने वाली है साथियों देश के विकास के लिए भारत के पूर्वी छेत्र का संपोन विकास पूर्वो दय के विजन द्वारा हमारे इस अभ्यान को नई गती नई उर्जा मिलेगे हम पूर्वी भारत में कई महत्वपून इंफरसेक्टर जैसे हाइवेज, वाटर प्रोजेक्स और प्रावर प्रोजेक्स का निर्बान कर विकास को नई गती देंगे सात्यों, इस बजेट का एक बहुत बड़ा फोकस देश के किसान है अन्न भंडारण के लिए दुनिया की सबसे बड़ी स्कीम के बाद अब हम वेजिटेबल प्रोडोक्शन क्लस्टर्स बनाने जा रहे हैं इससे एक और छोटे किसानों को फल्क सब्जियों अन्न उपज के लिए नए बजार मिलेंगे बहतर दाम मिलेंगे तो दूसरी और हमारे मद्दमबर के लिए फल्क सब्जियों की उपलब्दता बढ़ेगी और परिवार के लिए पोशन भी सुनिस्टिक होगा कृसिक छेत्र में भारत का आत्मन निर्भर बनना समय की मांग है इसलिए दलहन तिलहन की पैदावर बढ़ाने के लिए किसानों को मदद की गोशना की गई है साथियों देश में गरीबी समाप्त हो गरीब का सतक्तिकरन हो इस दिशा में भी आज के बजेट में प्रमुग गोशना की गई है गरीबों के लिए तीन करोड ने घर बनाना ताय हुआ है जन जातिय उन्नत ग्राम अभियान सेक्चिरेशन एप्रोच के साथ पांच करोड आधिवासी परिवारों को मुलबुत सुविधाओं से जोडा जगा इसके अलावा ग्राम सड़क योजना पच्चीस हजार नए ग्रामिन छेतरों को औल वेजर रोड से जोडेगी इसका लाव देश के सभी राज्यों के दूर दराज गाउं को मिलेगा साथ क्यों आज का बजेट नए आउसर नई उर्जा लेकर आया है ये डेर सारे नए रोजगार स्वरोजगार के आउसर लेकर आया है ये बेटर ग्रोथ और ब्राइट फूचर लेकर आया है आज का बजेट भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आर्थिक ताकत बनाने के उस पूरी प्रक्रिया में कैटेलिस्क का काम करेगा विशिद भारत की एक ठोस निव रखेगा सभी देश वाचियों को बहुत बहुत सुपकामना है